अगर हम भारतीय क्रिकेट फैंस हैं तो सात जुलाई एक तारीख ही नहीं, एक इमोशन है जो देश की सात सौ सत्रह जिलों को रांची से जोड़ता है, जो देश के एक सौ तीस करोड़ लोगों को इस इंसान से जोड़ता है, जिसकी ड्रेसिंग रूम से मैदान में आते वो कदम जिसके लिए स्टेडियम में ही नहीं टीवी के सामने से भी तालियां बजती है, जिसकी स्टेडियम की लॉन से लेके पान की दुकान तक उसकी नामों की शोर मचती है, जिसकी जब जब पिच पर भागने से टीम की जीत होती है, वो आवाज़ जो गेंदबाजों को विकेट के पीछे से गाइड करती थी, वो व्यक्ति जिसने एक एवरेज बॉलिंग लाइनअप को वर्ल्ड क्लास बॉलिंग अटैक में बदल दिया, जिसने मैच के बाद पोस्ट मैच कॉन्फ्रेंस में भी हमारा दिल जीता, जिसके लिए हार और जीत एक बराबर थी, जिसने हमेशा ईमानदारी से क्रिकेट खेला, जिसने हमेशा लास्ट बॉल पे जरूर छक्के मारे, जिसने सारी इंटरनेशनल ट्रॉफी इंडिया को जिताई, जो ट्रॉफी जीतने के बाद ट्रॉफी को सबसे छोटे खिलाड़ी को दे देते थे और खुद कोने में जाकर खड़े होते थे, जो बोलते थे कि मैच के दौरान कैप्टन को ज़्यादा फुटेज नहीं मिलनी चाहिए, जो बिना देखे ही रन आउट कर देते थे, जो पलक झपकने से पहले ही स्टंपिंग कर देते थे, जिसकी गोली से भी तेज कवर शॉट से फील्डर की हौसला टूट जाती थी, जो इतनी बड़ी खिलाड़ी होकर भी सोशल मीडिया की ज़माने में खेती करते थे, जो छुट्टियों में अमेरिका, यूरोप और दुबई घूमने न जाकर बॉर्डर पर सेना के पास जाता है। ये वो है जो जर्सी नंबर सात पहनता है। मुझे नहीं लगता है कि एक ही खिलाड़ी की कप्तानी में कोई टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की trophy, O D I world cup की ट्रॉफी और आई सी सी चैंपियंस की ट्रॉफी जीतकर देश की झोली में भर दे। इसको पूरा किया था जिस इंसान ने, जिस खिलाड़ी ने, उसका नाम था Ms Dhoni, यानी Mahendra Singh dhoni. तालियां बजती रहनी चाहिए। नमस्कार, मैं हूं Milan Bastola. हमारे यूट्यूब चैनल पे आपको बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा ताकि आगे भी आपको ऐसे वीडियो मिलती रहेगी। चलिए बिना देरी किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। Dhoni क्रिकेट के इतिहास का एकमात्र ऐसे कप्तान है जिन्होंने आई सी सी के सभी खिताब जीते हैं। टेस्ट में उनकी सबसे बड़ी पारी चेन्नई में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेली गई थी। इस पारी में Dhoni ने दो सौ चौबीस रन बनाए थे। टेस्ट में Dhoni ने स्टंप के पीछे दो सौ छप्पन कैच लपके हैं और अड़तीस स्टंपिंग की है। Dhoni ने अपने करियर के सर्वश्रेष्ठ वनडे पारी श्रीलंका के खिलाफ दो हज़ार पाँच में जयपुर के सवाई मानसिंह स्टेडियम में खेली है। इस पारी में उन्होंने एक सौ तिरासी रन की पारी खेली थी। इस पारी के दौरान एक सौ तिरासी रन बनाकर ऑस्ट्रेलिया के पूर्व खिलाड़ी एडम गिलक्रिस्ट का विकेट कीपर के तौर पर सबसे ज़्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया था। Dhoni के नाम पर इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे तेज स्टंपिंग का रिकॉर्ड भी दर्ज है। उन्होंने मिशेल मार्श की शून्य दशमलव सात छः सेकंड में स्टंपिंग की थी। Dhoni अपनी बैटिंग, कीपिंग और फिनिशिंग को लेकर पूरे क्रिकेट जगत में मशहूर रहे। Dhoni की कप्तानी में भारत ने दो हज़ार सात में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, दो हज़ार ग्यारह में वनडे वर्ल्ड कप और दो हज़ार तेरह में आई सी सी चैंपियंस ट्रॉफी अपने नाम किए थे। Dhoni की कप्तानी में भारत ने सर्वाधिक स्कोर सात सौ छब्बीस बनाई थी। Dhoni एकमात्र ऐसे कप्तान है जिन्होंने वनडे में सातवें स्थान पर बैटिंग करते हुए शतक लगाए हैं। Dhoni की कप्तानी में भारत ने एक सौ निन्यानवे वनडे मैच खेले हैं, जिसमें से एक सौ दस में जीत हासिल की है। बहत्तर टी ट्वेंटी मैच खेले हैं, जिसमें से इकतालीस मैच में जीत हासिल की है और टेस्ट में साठ मैचों में से सत्ताईस में जीत हासिल की है। Dhoni ने कप्तान के तौर पर सबसे ज़्यादा टूर्नामेंट फाइनल में जीत हासिल की है। Dhoni ऐसे पहले भारतीय विकेटकीपर है जिन्होंने तीन सौ वनडे मैच खेले हैं और वर्ल्ड के चौथे विकेटकीपर है जिन्होंने ये उपलब्धि हासिल की है। वनडे में दो सौ छक्के मारने वाले पहले भारतीय और विश्व के पांचवें खिलाड़ी भी Mahendra Singh dhoni ही है। छठे नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए वनडे कैरियर के इतिहास में सबसे ज़्यादा रन भी Dhoni ने ही बनाए हैं। Dhoni एकमात्र ऐसे खिलाड़ी है जिन्होंने सातवें या उसके बाद भी बल्लेबाजी करते हुए वनडे क्रिकेट में दो शतक बनाए हैं। जब किसी खिलाड़ी का प्रदर्शन क्रिकेट की सभी फॉर्मेट्स में इस तरह बेहतर हो तो सोचिए उनको कितने अवार्ड्स मिली होगी। साल दो हज़ार सात में Dhoni को भारत सरकार ने राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया, जो कि भारत में खेल जगत में दिया जाने वाला सबसे बड़ा अवार्ड है। Dhoni को भारत के सबसे सर्वश्रेष्ठ राष्ट्रीय नागरिक उपाधियों में से दो उपाधियों से नवाजा जा चुका है। साल दो हज़ार नौ में उन्हें पद्मश्री मिला और साल दो हज़ार अठारह में पद्म भूषण दिया गया। साल दो हज़ार ग्यारह में Dhoni को डिमोंट फोर्ट यूनिवर्सिटी में मानक डॉक्टरेट की डिग्री दी गई। इसके अलावा Dhoni ने दो बार I C C O D I player of the year, man of the match और मैन ऑफ the series का अवार्ड भी जीते हैं।
Mahendra Singh dhoni की ज़िंदगी एक कहानियों का गुलदस्ता है। किसी भी फिल्म की कामयाबी के लिए जो हकीकत चाहिए, Dhoni की ज़िंदगी में वह हकीकत है। बॉलीवुड ने Dhoni की ज़िंदगी पर एक फिल्म बनाई। इस फिल्म का नाम था M S Dhoni the untold story. ये फिल्म साल दो हज़ार सोलह में रिलीज़ हुई थी। इस फिल्म में Dhoni की भूमिका को एक्टर सुशांत सिंह राजपूत ने निभाया था। Dhoni की क्रिकेट की तरह ही ये फिल्म भी कामयाब रही। इस फिल्म ने दो सौ दस करोड़ का बिजनेस किया। मगर सुशांत सिंह राजपूत अब इस दुनिया में नहीं है, मगर वो जहां भी है बस हम सब की दिलों में है। वैसे तो Dhoni जैसे पर्सनैलिटी की इतनी कम समय में बात करना मुमकिन ही नहीं। उनके लिए किसी अगले टॉपिक पे हम किसी दिन और बात करेंगे। फिलहाल आज के लिए इतना ही। आज हमने सिर्फ Dhoni Ke Records और अवार्ड्स के बारे में बात की। हमारे पूर्व कप्तान Mahendra Singh dhoni के बारे में आपको क्या लिखना है, हमारे कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, कमेंट बॉक्स में आके कमेंट करिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा और अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हाँ जी, thank you जी, बिल्कुल जी, ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। चलिए आज्ञा दीजिए, फिर अगले वीडियो पे जल्दी मुलाकात होगी। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।